प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। संस्कृत की कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा सिक्स्थ के षष्ठ पाठ, छठा अध्याय, समुद्र तटः, समुद्र का किनारा के तृतीय अनुच्छेद, लास्ट अनुच्छेद का अध्ययन करेंगे। इससे पहले जो आपने दो अनुच्छेद पढ़े, उनमें बताया गया है कि किस प्रकार से हमारा जो भारत देश है, उसके तीनों तरफ जल है और जो तट हैं, वो कौन सा तट किस कार्य के लिए प्रसिद्ध है, व्यापार के लिए कौन सा है, फलों के लिए कौन सा है, विदेशी पर्यटकों के लिए कौन सा है। तो यह जो अध्याय है वह आपकी जो जनरल नॉलेज है उसको बढ़ाने में सहायक होगा। तो आज हम इसके तृतीय अनुच्छेद का अध्ययन करेंगे। उससे पहले मैं आपको एक बार हिंदी में बता देता हूँ कि कौन सा तट किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है। देखें कौन कौन से तट हैं। मुंबई, गोवा, कोच्चि, कन्याकुमारी, विशाखापत्तनम और पुरी, ये तट हैं। इनमें विदेशी पर्यटकों को अच्छा कौन सा लगता है? गोवा तट। सभी गो अर्थात जाना चाहते हैं, ये विदेशी पर्यटक हैं। और विदेशी व्यापार के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? अब व्यापार किसका होता है? ट्रिक से शाखा का। शाखा से कौन सा हुआ? वी अर्थात हम शाखा यानी शाखा का क्या करेंगे? व्यापार करेंगे। तो इस तरह आपको याद रहेगा, विदेशी व्यापार के लिए प्रसिद्ध है विशाखापत्तनम। और नारियल के फलों के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? कोची। मैंने आपको समझाया था कि नारियल कौन खाता है, कोच साहब खाते हैं। तो कोची का किनारा जो है वो नारियल के फलों के लिए जाना जाता है। मुंबई नगर का जो जुहू तट है वहां पर सभी अपनी इच्छा से घूमते हैं। और समुद्र तटों में सबसे जो लंबा तट है वह है मेरीना तट। मेरा तट है तो मेरा तट कैसा है? सबसे लंबा है। तो इस प्रकार से आप इन ट्रिक के माध्यम से इन्हें याद कर सकते हैं। आइए थर्ड अनुच्छेद का अध्ययन करें कि भारतस्य भारत के तीसरीषु तीनों दिशासु दिशाओं में समुद्र तटाः समुद्र तट संति हैं। यह भारत है, इसके इस साइड भी, इस साइड भी और इस साइड भी, नीचे भी, त्रिसु त्रिसरीषु तीनों दिशाओं में क्या है? समुद्र तटाः संति, समुद्र तट हैं। और अस्माद एव कारणात्, इस कारण से, अस्मात् एव कारणात्, इसी कारण से भारत देशः, भारत देश प्रायद्वीपः, प्रायद्वीप इति कथ्यते कहा जाता है। प्रायः द्वीप, द्वीप जो होता है वह जल से घिरा होता है, तो यह क्या है? प्रायः द्वीप, यानी अधिकतर द्वीप ही है। जब तीनों दिशाओं में इसके जल हो गया तो यह प्रायः क्या है? द्वीप ही है। तो प्रायः द्वीप जो है तीनों तरफ से जल से घिरा भूभाग होता है, उसे प्रायद्वीप कहा जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि प्रायद्वीप किसे कहा जाता है और भारत की कितनी दिशाओं में जल है? तीनों। और भारत को क्या कहा जाता है? प्रायद्वीप। तो ध्यान रखें, पूर्व दिशायाम, पूर्व दिशा में, अर्थात इस दिशा में, पूर्व दिशा में बंगोपसागर, ये देखिए कौन है? बंगाल सागर है। और दक्षिण दिशायाम नीचे की तरफ, दक्षिण दिशायाम नीचे की तरफ हिंद महासागर, हिंद महासागर है। और पश्चिम दिशायाम, पश्चिम दिशा में अरब सागर, अरब सागर है। पूर्व में कौन? बंगाल सागर। दक्षिण में कौन? हिंद महासागर। और पश्चिम में कौन? अरब महासागर। तीनों दिशाओं में सागर हो गए, प्रायद्वीप है। एतेषाम, इन त्रयाणाम, तीनों सागराणाम, समुद्रों का संगमः मिलन भी कन्याकुमारी तटे भवति, कन्याकुमारी के तट पर होता है। अब यहां से जो ये सागर देखें आप, कौन सा? बंगाल सागर भी और ये अरब सागर भी, कहाँ पर? और ये हिंद महासागर। यहाँ जो आकर के इनका मेल होता है नीचे के पॉइंट पर, यहाँ क्या है? कन्याकुमारी तट है। अत्र यहाँ पर पूर्णिमायाम, पूर्णिमा के दिन चंद्रोदय और सूर्यास्तम, सूर्यास्त युग पदेव, युग पदेव होता है एक साथ, द्रष्टुम शक्यते देख सकते हैं। यहाँ पर आप पूर्णिमा के दिन चंद्रोदय भी और सूर्यास्त भी युग पदेव एक साथ देख सकते हैं। और इसके जो शब्दार्थ हैं एक नज़र आप उन पे डालें। तीसरीषु दिशासु, तीनों दिशाओं में, तीसरीषु दिशासु तीनों दिशाओं में, और प्रायद्वीप तीनों तरफ जल से घिरा भूभाग, इंग्लिश में क्या कहते हैं? पेनिनसुला। और कथ्यते कहा जाता है संगमः मिलन, कन्फ्लुएंस, और युगपत प्लस एव। तो इसकी जो युगपत प्लस एव की संधि है वह कैसे हुई देखें। वर्ग का यदि आपको प्रथम अक्षर मिलता है, प्रथम अक्षर कैसे कि पांच वर्ग हैं हमारे, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग।
क जो है एक लड़का है, याद करने के लिए ट्रिक है, किसी चीज को चट करके तप करने चला। क चट करके किसी चीज को तप करने चला, क चट तप। तो क वर्ग में कितने हैं? पांच। क ख ग घ ङ। च वर्ग में कितने हैं? च छ ज झ ञ। ट वर्ग में कितने हैं? ट ठ ड ढ ण। त वर्ग में कितने हैं? त थ द ध न। प वर्ग में कितने हैं? प फ ब भ म। ये पांच वर्ग हैं और पांच वर्गों में पांच पांच वर्ण हैं, तो टोटल कितने हुए? पच्चीस। अब ये कहता है कि वर्ग का प्रथम अक्षर यदि आपको मिलता है और उसके बाद में आपको स्वर मिल जाए और या अंतस्थ, अंतस्थ कौन से होते हैं? यरलव, अंतस्थ मिल जाए, या किसी भी वर्ग का, जैसे ये वर्ग है, इसका या इसका या इसका, किसी भी वर्ग का तीसरा और चौथा वर्ण मिल जाए। पहले वर्ग का तीसरा कौन सा है? क ख ग, और फोर्थ कौन सा है? घ। च का कौन सा है? च छ ज, और फोर्थ कौन सा है? च छ ज झ। तो इस प्रकार यह कहता है कि आगे वर्ग का प्रथम अक्षर हो, यानी क च ट त प हो, और प्लस यानी इस धन चिन्ह के बाद कोई स्वर आ जाए या अंतस्थ वर्ण आ जाए या लव, या किसी भी वर्ग का तीसरा या चौथा वर्ण जब आपको दिखाई देता हो, तो ये जो क च ट त प है, ये वर्ग का जो प्रथम अक्षर है वह अपने ही वर्ग के तीसरे अक्षर में चेंज हो जाता है। अर्थात जो वर्ग का प्रथम अक्षर है वह अपने ही वर्ग में तीसरा स्थान प्राप्त कर लेता है। कब? जब उसके सामने कोई स्वर दिखाई दे, अंतस्थ वर्ण आए, या तीसरा या चौथा अपने ही वर्ग का अक्षर या किसी और वर्ग का अक्षर उसे दिखाई दे। अब यहां देखिए त क्या है? वर्ग का प्रथम अक्षर है, और आगे क्या है? स्वर है। तो त जो है किसमें चेंज हो जाएगा? त थ द में। तो द बना हलंत वाला और इस द में ये स्वर डल गया, तो युगपत प्लस एव युगपदेव। इस प्रकार ये संधियां जो हैं जिनसे नए शब्द का निर्माण होता है, उनको आप जो है गौर से याद करें, देखें, समझें। तो प्रिय विद्यार्थियों, इस प्रकार से आपका जो ये समुद्र तट है अध्याय था वह पूर्ण हुआ, और नेक्स्ट अंक में इसके हम अभ्यास प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। प्रीवियस वीडियोस पाने के लिए Guruji RP Sheoran channel में जाएं, उसे सब्सक्राइब भी करें, और उसके अंदर जो ऊपर प्ले लिस्ट है, जब आप उसके अंदर आपको मिलेगी, जब आप उसे ओपन करेंगे तो प्लेलिस्ट ओपन करने पर आपको सभी कक्षाओं के वहाँ पर जो वीडियो हैं वह सीक्वेंस में क्रमशः मिल जाएंगे। अपना कार्य समय पर करें। धन्यवाद।